हेलो फ्रेंड्स, स्ट्रेस रिलीज मेडिटेशन में मैं आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज स्ट्रेस एक बहुत बड़ी प्रॉब्लेम बन गई है अमेरिकन साइकाटरिक एसोसियेशन की स्टडी ने ये बताया है कि 73 परसेंट लोगों ने कबूल किया है कि स्ट्रेस के कारण उनको फीजिकल सिम्टम्स जैसे कि क्रैंप्स, मसल टेंशन, बैक पेन, भूख ना लगना होता है वहीं 72 परसेंट लोगों ने ये कहा है कि उन्हें मेंटल सिम्टम्स आते हैं एंग्जाइटी, डिप्रेशन, नींद ना आना वगेरा 48 परसेंट लोगों ने ये माना है कि ये उनकी प्रॉब्लम्स पांच साल से भी लंबी समय से है दोस्तों, अगर आपने स्ट्रेस को कंट्रोल ना किया, तो स्ट्रेस आपको कंट्रोल करेगा और आप अपनी प्रोड़क्टिविटी को, आप अपनी क्रियेटिविटी को और आप अपनी पर्फॉब्लम्स को डाउन कर रहे होंगे तो चलिए हम इस मेडिटेशन को शुरू करते हैं आराम से लेट जाएं या आप चाहें तो किसी आराम कुर्सी पर बैठ सकते हैं किर्प्या लोटस पोजीशन में ना बैठें एक गहरी सांस अंदर और धीरे से बाहर पूरे शरीर को धीला छोड़ दें एक और गहरी सांस अंदर और धीरे से बाहर हर सांस के साथ आपका शरीर धीला पड़ता जा रहा है अपने सांस की गती को महसूस करना शुरू करिए अंदर आती हुए सांस और बाहर जाती हुए सांस हर सांस के साथ आपका शरीर धीला पड़ रहा है मांस पेशियां शिथिल हो रही हैं और आपका विश्राम गहन होता जा रहा है एक और गहरी सांस अंदर और धीरे से बाहर महसूस करें कि आपके शरीर के वजन को आपके बिस्तर ने या आपकी कुरसी ने उठा रखा है एक और गहरी सांस अंदर और धीरे से बाहर आपके चेहरे पे एक हल्की सी स्माईल आ रही है और आपका शरीर ढीला पड़ रहा है अपनी चेतना को अपने सिर के हिस्से पे ले जाएं वहां की मांस पीश्यों को महसूस करें और रिलाक्स करें अपनी चेहरे के अंदर मौजूद तनाव को महसूस करें और उन तनावों को एक बाहर जाती हुई सांस के साथ रिलीज कर दें रिलाक्स नाओ आप ये महसूस कर सकते हैं कि आप अच्छा महसूस कर रहे हैं हल्का महसूस कर रहे हैं आँखों की पुतलियां धीली पड़ रही हैं आप ये महसूस कर पा रहे हैं कि आपका टंग या आपकी जेवा भी रिलाक्स हो रही है आपका जबड़ा धीला पड़ रहा है और संपूर्ण सिर और चेहरे का हिस्सा धीला पड़ता जा रहा है अब आप अपनी गर्दन को थोड़ा धीला करें रिलाक्स करना शुरू करें गर्दन में मौजूद तनाव को महसूस करें देखें और धीला छोड़ें दोनों कंधों की मांस पेश्यां धीरे धीरे धीली पड़ रही है और रिलाक्स हो रही है अब अपनी बाई हाथ को देखें हाथ की उंगलियों को धीला छोड़ें और उसी तरह से दाएं हाथ की भुजा की हुनी, हथेली और उंगलियों को रिलाक्स करें रिलाक्स यूर होल बाड़ी, कम्प्लीटली अपनी चाती को और अपने पेट को महसूस करें और शिथिल करें एक-एक रेशा रेशा एक गहन विश्राम में उतरता जा रहा है और आपका शरीर धीला पड़ता जा रहा है पीठ की मान स्पेशियों को देखें पीठ की मान स्पेशियां शिथिल पड़ती जा रही है उनके अंदर एक गर्माहट को अनुभव करें यही विश्राम अब आपके दोनों कूलों में और आपकी दोनों जांगों में प्रवेश कर रहा है दोनों जांग की मान स्पेशियां धीली पड़ रही है रिलाक्स हो रही है उनके अंदर एक गर्माहट आ रही है उनके अंदर एक हैविनिस आ रही है दोनों घुटनों को भी धीला करें और दोनों पैर की मान स्पेशियों को भी धीला छोड़ना शुरू करें जो ही आप अपनी चेतना को तनाव के उपर ले जाएंगे उसके साथ ही आपका तनाव रिलीज होने लगता है यही खूबसूरती है अवेरनिस की पैर की उंगलियों को एक बार महसूस करें देखें और पैर की उंगलियों को बिलकुल रिलाक्स करें धीला छोड़ें अब आप इमेजिन करें कि आप सीड़ियों के उपर है और मैं दस से एक तक की गिंती गिनूँगा आपके नीचे दस सीड़ियां है मेरे हरे गिंती के साथ आप एक स्टेप नीचे आएंगे और इसके साथ साथ आपका मन और गहन विश्राम में गहरे रिलक्सेशन में उतरता चला जाएगा दस एक कदम नीचे और आपका मन शान्त हो रहा है नौ एक और कदम नीचे आठ न को और शान्त हो जाने दें साथ छे पूरा शरीर धीला पड़ रहा है आपके शरीर के रेशे रेशे को एक विश्राम मिल रहा है पांच चार आपका शरीर पूरी तरह से शितिल हो चुका है तीन और गहन विश्राम और अत्यंत अत्यंत ही गहन विश्राम दो पूरा शरीर धीला पड़ चुका है और एक इस विश्राम को इंजॉय करिए अब आप इमेजिन करें कि आप समंदर के उपर तैर रहे हैं आपका शरीर इतना हलका हो चुका है कि समंदर की लहरे आपको उपर फेंक देती हैं और आप गेंद की तरह नीचे आ जाते हैं समंदर की लहरों के साथ आपका शरीर डोलता जा रहा है आपका शरीर निर्जीव हो चुका है पूरी तरह से शितिल हो चुका है धीला पड़ चुका है जो कुछ भी हो रहा है इसको इंजॉय करते रहें उपर से सूरज की रोशनी आपको और अधिक विश्राम दे रही है लहरों के साथ खेलते रहें और अपनी तनाव को रिलीस करते रहें ये बात जाननी है कि आप कभी भी तनाव रहित हो सकते हैं तनाव आपका मूल स्वरू नहीं है आपका सच्चा स्वरू, मूल स्वरू, विश्राम की अवस्था है प्रेम की अवस्था है, शान्ती की अवस्था है लेकिन आपने इस दोड़ भाग के कारण इस ओपॉर्चिनिटी को खो दिया है ये वक्त है कि अब आप अपने अंदर की शक्तियों के साथ चुड़ना शुरू करें शरीर और ढहिला पड़ता जा रहा है और आप गहन विश्राम में उतरते जा रहे हैं आज के बाद जब भी आप तनाव महसूस करें आप दो तीन गहरी सांसे लेंगे और आप ये महसूस करेंगे कि आपकी सारी मान स्पेश्यां शितिल पढ़ने लगी है इस एक्सरसाइज को दिन में दो बार जरूर करें अगर आपको नीद नहीं आती है एंगसाइटी हो रही है तो ये विश्राम एक रामबान की तरह काम करेगा ये वक्त है अब वापस लौटने का आजपास की आवाजों को सुनना शुरू करें मैं एक से पांच की गिंती गिनूँगा और इसके साथ धीरे से आप अपनी आखें खोल सकते हैं एक दो तीन चार और अपने शरीर को हिलाते डुलाते हुए दोनों हाथों को अपनी आखों के उपर रखते हुए धीरे से अपनी आखें खोलें पांच मेरे साथ बनी रहने के लिए धन्यवाद